Shani Dev उड़ाने वाले हैं इन सात राशियों की नींद। 28 दिसंबर के बाद सात राशियों के जीवन में आएगा भूचाल, शनि-शुक्र का मिलन रहेगा कष्टकारी। आप सभी का फिर से आपके अपने चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो शुरू करते हैं। दैत्यों के गुरु शुक्र करीब 26 दिनों के बाद राशि परिवर्तन कर लेते हैं। शुक्र को सुख संपदा, सुख समृद्धि, धन वैभव, मान सम्मान, आकर्षण और प्रेम का कारक माना जाता है। ऐसे में शुक्र के राशि परिवर्तन का असर हर राशि के जातकों के जीवन में किसी न किसी तरह पड़ता है। ऐसे ही किसी न किसी ग्रह के साथ शुक्र की युक्ति होती है, जिसका प्रभाव हर राशि के जातकों के जीवन में किसी न किसी तरह से अवश्य पड़ता है। ऐसे ही शुक्र की युक्ति न्याय के देवता ShaniDev के साथ हो रही है। शनि को कर्म फल दाता कहा जाता है, जो जातकों से फल देते हैं। बता दें कि साल के अंत में कुंभ राशि में शनि और शुक्र की युक्ति हो रही है। साल 2024 में कला के कारक ग्रह शुक्र कुंभ राशि में गोचर करेंगे, जहां पर पहले से ShaniDev मौजूद हैं। ऐसे में 28 दिसंबर को शनि और शुक्र की युक्ति होगी, जिसका मिला-जुला प्रभाव 12 राशियों पर पड़ेगा। लेकिन पांच राशियां ऐसी भी हैं जिनके लिए ये युक्ति अशुभ सिद्ध होगी। नवग्रहों में कर्मफलदाता शनि सबसे धीमी गति से गोचर करते हैं। वो एक राशि में लगभग ढाई साल तक मौजूद रहते हैं, जबकि दैत्य गुरु शुक्र करीब 26 दिन बाद राशि परिवर्तन करते हैं। ऐसे में समय समय पर शुक्र की शनि संग युक्ति होती है, जिसका शुभ और अशुभ प्रभाव सभी राशियों के ऊपर पड़ता है। वैदिक पंचांग के अनुसार ShaniDev इस समय स्वर राशि कुंभ में मौजूद है, जहां पर वह 29 मार्च 2025 तक विराजमान रहेंगे। इस बीच 28 दिसंबर 2024 को देर रात ग्यारह बज के अड़तालीस मिनट पर कला के शुक्रदेव शनि की राशि कुंभ राशि में गोचर करेंगे, जहां पर वह 28 जनवरी 2025 तक विराजमान रहेंगे। ऐसे में 28 दिसंबर 2024 को कुंभ राशि में शनि और शुक्र की युक्ति होगी, जो 28 जनवरी 2025 तक बनी रहेगी। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का नोटिफिकेशन को अवश्य दबाएं, ताकि हमारी आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं लंबे समय बाद कुंभ राशि में इन दोनों ग्रहों के मिलने से किन किन राशियों के जातकों को हानि पहुंच सकती है। आ चुकी है हमारी पहली राशि वृषभ राशि। आपकी कुंडली के दशम भाव में इस युक्ति के कारण कार्य क्षेत्र में चारों ओर से सफलता प्राप्त होगी, फिर चाहे नौकरी हो या व्यापार, आपको सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। पारिवारिक सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होगी। इस राशि के जातकों को हर क्षेत्र में सफलता हासिल हो सकती है। इस राशि में शनि और शुक्र की युक्ति दसवें भाव में हो रही है। ऐसे में इस राशि के जातकों का कारोबार और नौकरी शानदार तरक्की के साथ धन लाभ मिलने के भी संयोग बन रहे हैं। नई नौकरी इस वक्त आपको मिल सकती है। इसके साथ ही आपके द्वारा की गई मेहनत के कारण मनचाहा प्रमोशन भी मिल सकता है। आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। कारोबारियों को भी अच्छा लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। लंबे समय से अटका हुआ या फिर रुका हुआ पैसा वापस मिल सकता है। सरकारी कामों में भी आपको सफलता हासिल हो सकती है। शुक्र कला का प्रतिनिधित्व करता है। ऐसे में इस राशि के जातक डिजाइनिंग, पेंटिंग और कंप्यूटर एनिमेशन, एक्टिंग आदि में अपना करियर बनाने के बारे में सोच सकते हैं। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन Shani Dev को स्तुति करनी चाहिए। चने और गुड़ का दान करना चाहिए। आ चुकी है हमारे साथ हमारी दूसरी राशि कन्या राशि। कन्या राशि आपकी राशि के छठे भाव में शनि और शुक्र की युक्ति मिला जुला परिणाम देगी। जीवन साथी की सेहत का और खुद की सेहत का ध्यान रखना होगा। आपके शत्रु परास्त होंगे। नौकरी और व्यापार में सकारात्मक परिणाम देखने को मिल सकते हैं। शनि और शुक्र की युक्ति का शुभ प्रभाव कन्या राशि के जातकों की सेहत पर पड़ेगा, जिसकी वजह से पुराना दर्द एक बार फिर परेशान करेगा। कार्यस्थल पर सहकर्मियों से अनबन होने के कारण नौकरी पेशा जातकों का मूड खराब रहेगा। शादीशुदा और रिलेशनशिप में मौजूद कपल के संबंधों में खटास आने की संभावना है। पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में चुनौतियां बढ़ेंगी। आर्थिक समस्याएं बनी रहेंगी। ऑफिस में कार्यों का दबाव बढ़ेगा। आलोचना का शिकार भी होना पड़ सकता है। नौकरी कारोबार में भी वातावरण प्रतिकूल रहेगा। अज्ञात भय को लेकर मन परेशान रहेगा। शैक्षिक कार्यों में बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। शनि और शुक्र की युक्ति के अशुभ प्रभाव से वैवाहिक जीवन में भी दिक्कतें बढ़ सकती हैं। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन कुष्ठ रोगियों को काले वस्त्र, शरबत या फिर लोहे की वस्तु दान करनी चाहिए। इस राशि के जातकों शनिवार के दिन Shani Dev को काले वस्त्र चढ़ाने चाहिए। आ गई हमारी तीसरी राशि मेष राशि। इस राशि के जातकों के लिए शुक्र और शनि की युक्ति काफी लाभकारी हो सकती है।
इस राशि में दोनों ग्रहों की युक्ति ग्यारहवें भाव में हो रही है। ऐसे में इस राशि के जातकों को हर क्षेत्र में सफलता के साथ साथ खूब धन लाभ मिल सकता है। आपको मनचाही नौकरी भी मिल सकती है। काम में भी आपको काफी लाभ मिल सकता है। सफलता मिलने के कई चांसेस बन सकते हैं। व्यापार में भी खूब लाभ मिलने वाला है। एक से ज्यादा बिजनेस करने का भी मौका मिल सकता है। इससे आपको अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है। आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहने वाली है। आपकी लंबे समय से दबी या रुकी हुई कई इच्छाएं अब पूरी हो सकती हैं। इसके साथ ही भविष्य के लिए आप बचत करने में कामयाब हो सकते हैं। शनि और शुक्र की युक्ति का नकारात्मक असर मेष राशि के जातकों की लव लाइफ पर पड़ेगा। लाइफ पार्टनर से पुरानी बातों को लेकर बहस हो सकती है। छात्रों के संचार क्षमता में कमी आएगी, जिसके कारण वो अपने विचारों को प्रभावी ढंग से टीचर के सामने व्यक्त नहीं कर पाएंगे। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन Shani Dev को सरसों का तेल चढ़ाना चाहिए। आप चाहे तो सरसों के तेल के साथ काले तिल भी चढ़ा सकते हैं। आ गई है हमारी चौथी राशि कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए शुक्र शनि की युक्ति बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगी। यह आपके नवम भाव यानी भाग्य और धर्म के भाव में हो रही है। ऐसे में आपको साल 2025 में किस्मत का पूरा साथ मिलेगा। धन लाभ के अवसरों में वृद्धि होगी। काम के सिलसिले में आपको यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, जहां पर आपको अतिरिक्त धन कमाने के भरपूर मौके मिलेंगे। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें इस बार अच्छी नौकरी मिल सकती है। जीवन में भौतिक सुख सुविधाओं में वृद्धि होगी। जीवन में हर तरह की खुशियों की प्राप्ति होगी। वैवाहिक जीवन अच्छे से बीतेगा। इस राशि के जातकों को हर क्षेत्र में सफलता के साथ साथ खूब धन लाभ हो सकता है। लंबे समय से रुके काम पूरे होने के साथ साथ मान सम्मान की वृद्धि होगी। अटके हुए काम एक बार फिर से आरंभ हो सकते हैं। इसके साथ ही कार्यस्थल में आपकी काम की तारीफ भी हो सकती है। आप शानदार प्रदर्शन करेंगे, जिससे हर किसी के चहेते बन सकते हैं। आर्थिक स्थिति भी अच्छी रहने वाली है। दोस्तों या फिर परिवार के किसी भी यात्रा पर जा सकते हैं। ये आपके जीवन के सबसे खूबसूरत पलों में से एक हो सकते हैं। लव लाइफ भी अच्छी जाने वाली है।
वैवाहिक जीवन में खुशियां बनी रहेंगी। स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है, बस बदलते मौसम से थोड़ा संभल कर रहने की जरूरत है। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन अन्न और वस्त्रों का दान करना चाहिए। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन ढाई किलो उड़द की दाल खरीद कर मंदिर में दान करना चाहिए। आ चुकी है हमारी पांचवी राशि तुला राशि। आपकी कुंडली के पंचम भाव में यह युक्ति बन रही है, जिसके चलते करियर और नौकरी में खूब तरक्की के मौके मिलेंगे। धन में वृद्धि होगी, बचत बढ़ जाएगी। आप नई प्रॉपर्टी या वाहन खरीदने के योग बन रहे हैं। इस राशि में शनि और शुक्र की युक्ति पांचवें भाव में हो रही है। ऐसे में इस राशि के जातकों को अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। कला और रचनात्मक क्षेत्र में आप काफी अच्छे हो सकते हैं। ऐसे में आने वाले समय में आप अपना कैरियर इसी में बना सकते हैं। नौकरी के कई अवसर मिल सकते हैं। बेरोजगारों को भी लाभ मिलने के पूरे आसार नजर आ रहे हैं। समाज में मान सम्मान की वृद्धि हो सकती है। व्यापार के क्षेत्र में भी खूब लाभ मिल सकता है, लेकिन धन खर्च करते समय थोड़ी सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है। संतान सुख की प्राप्ति हो सकती है। लंबे समय से रुके काम पूरे हो सकते हैं। उच्च शिक्षा पाने की इच्छा पूरी हो सकती है। आपके द्वारा की गई मेहनत का फल अब आपको मिलेगा। इसके साथ ही आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। करियर और बिजनेस में अपार सफलता के साथ धन लाभ हो सकता है। पैतृक संपत्ति के मामले में भी लाभ मिलने के पूरे आसार नजर आ रहे हैं। करियर की बात करें तो प्रमोशन के साथ वेतन में वृद्धि हो सकती है। नई प्रॉपर्टी या फिर वाहन खरीद सकते हैं। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन Shani Dev के मंत्र का जाप करना चाहिए। साथ ही सरसों का तेल चढ़ाने से शनि दोष का प्रभाव भी कम होता है। छठी राशि में बात करने वाले हैं, यानी कि वृश्चिक राशि में कर्म फलदाता शनि और कला के कारक ग्रह शनि की युक्ति का वृश्चिक राशि के जातकों पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। आपकी राशि के चौथे भाव में शुक्र और शनि की युक्ति मिले जुले परिणाम दे सकती है। माता को कष्ट हो सकता है, मानसिक बेचैनी बढ़ सकती है। सेहत का ध्यान रखना होगा। घर का माहौल भी आने वाले कुछ दिनों तक अच्छा नहीं रहेगा। थोक का काम कर रहे हैं तो दुकानदारों की सेल में कमी आएगी, जिससे मुनाफा दिन प्रतिदिन कम होता चला जाएगा। जातकों को पुराने निवेश से मुनाफा नहीं होगा, जिसके कारण भविष्य के लिए बनाई गई योजनाएं समय से पूरी नहीं हो पाएंगी। कार्यों में बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। धन लाभ में अवरोध उत्पन्न होंगे। सभी कार्य रुक रुक कर चलेंगे। कड़ी मेहनत के बाद भी कार्यों के पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलेंगे। आर्थिक मामलों में बहुत सतर्क रहना होगा। धनराशि हो सकती है। इस अवधि में शत्रु एक्टिव रहेंगे। नौकरी कारोबार में बहुत सोच समझकर फैसला लेना होगा। स्वास्थ्य को लेकर मन चिंतित रहेगा। पारिवारिक जीवन में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इस राशि के जातकों को शनिवार को पक्षियों को अनाज खिलाना चाहिए। आ चुकी है हमारी सातवीं राशि मकर राशि। आपकी कुंडली के दूसरे भाव में इस युक्ति के बनने से आप पार धन लाभ के योग बन रहे हैं। करियर और नौकरी में शानदार अवसर मिलने वाले हैं। आपकी सुख सुविधाओं में भी वृद्धि होगी और आप आर्थिक रूप से संपन्न महसूस करेंगे। आप धन की बचत भी कर पाएंगे। परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। मकर राशि में शनि पहले और दूसरे भाव के स्वामी हैं और वे कुंभ राशि में दूसरे भाव में विराजमान है और इसी भाव में शुक्र भी विराजमान है। ऐसे में इस राशि के जातकों को विशेष लाभ मिल सकता है। करियर में बेहतरीन अवसर मिल सकते हैं। इसके साथ ही नई नौकरी की तलाश पूरी हो सकती है। भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी। इसके साथ ही आय के नए स्रोत खुलेंगे, जिससे आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इसके अलावा भविष्य के लिए भी बचत करने में कामयाब हो सकते हैं। परिवार के साथ अच्छा समय बीतेगा। लव लाइफ भी अच्छी जाने वाली है। अविवाहितों को शादी का प्रस्ताव आ सकता है। इसके साथ दाम्पत्य जीवन में चली आ रही समस्याएं अब समाप्त हो सकती हैं, लेकिन छात्रों की नए मित्रों से लड़ाई हो सकती है, जिसके कारण टीचर की नाराजगी का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा रिलेशनशिप में मौजूद जातकों की लाइफ लाइफ में भी समस्याएं बनी रहेंगी। खान पान पर ध्यान ना देने के कारण सेहत भी खराब हो सकती है। इस राशि के जातकों को शनिवार के दिन ShaniDev को काले तिल, लोहा, सरसों का तेल आदि अर्पित करना चाहिए। आ चुका है हमारे साथ हमारा डिस्क्लेमर। इस वीडियो में निहित किसी भी जानकारी, सामग्री, गणना की सटीकता या विश्वसनीयता की गारंटी नहीं है। विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषों, पंचांग, प्रवचनों, मान्यताओं, धर्म ग्रंथों से संग्रहित कर ये जानकारियां आप तक पहुंचाई गई हैं। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके उपयोगकर्ता इसे महज सूचना समझकर ही लें। इसके अतिरिक्त इसके किसी भी उपयोग की जिम्मेदारी स्वयं उपयोगकर्ता की।